Sheetla Mata ki Kahani. एक बार एक राजा के इकलौते पुत्र को शीतला, जिसको हम चेचक कहते हैं, निकला। उसी के राज्य में एक काछी पुत्र को भी शीतला निकली हुई थी। अब काछी परिवार बहुत गरीब था, पर भगवती का उपासक था। वह धार्मिक दृष्टि से जरूरी समझे वाले वाले सभी नियमों का बीमारी के दौरान भली भांति पालन करता रहा, निभाता रहा। घर में साफ सफाई का विशेष ख्याल भी रखते थे। नियम से भगवती की पूजा होती थी। नमक खाने पर भी पाबंदी थी और सब्जी में ना तो छौंक लगता था और ना ही कोई वस्तु भुनी तली जाती थी। गर्म वस्तु ना वह स्वयं खाता न शीतला वाले लड़के को देता था। ऐसा करने से उसका पुत्र शीघ्र ही ठीक हो गया। उधर जब से राजा के लड़के को शीतला का प्रकोप हुआ था, तब से उसने भगवती के मंडप में सतचंडी का पाठ शुरू करवा दिया था। रोज हवन बलिदान होते थे। राजपुरोहित भी सदा भगवती के पूजन में निमग्न रहते थे। राजमहल में रोज कढ़ाई चढ़ती, विभिन्न प्रकार के गर्म स्वादिष्ट भोजन बनते, सब्जी के साथ कई प्रकार के मांस भी पकते थे। इसका परिणाम यह हुआ कि उन लजीज भोजनों की गंध से राजकुमार का मन मचल उठता और वह भोजन के लिए जिद करता। एक तो राजपुत्र और दूसरा इकलौता, इस कारण उनकी अनुचित जिद भी पूरी कर दी जाती थी। इस पर शीतला का कोप घटने की बजाय बढ़ने लगा। शीतला के साथ साथ उसे बड़े बड़े फोड़े भी निकलने लगे, जिसमें खुजली और जलन अधिक होती थी। शीतला की शांति के लिए राजा जितने भी उपाय करता, शीतला का प्रकोप उतना ही बढ़ता जाता, क्योंकि अज्ञानतावश राजा के यहाँ सभी कार्य उल्टे हो रहे थे। इससे राजा और अधिक परेशान हो उठा और उसकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि इतना सब होने के बाद भी शीतला का प्रकोप शांत क्यों नहीं हो रहा। एक दिन राजा के गुप्तचरों ने उन्हें बताया कि काछी पुत्र को भी शीतला निकली थी, पर वह बिल्कुल ठीक हो गया है। यह जानकर राजा सोच में पड़ गया कि शीतला की इतनी सेवा कर रहा हूँ, पूजा अनुष्ठान में कोई कमी नहीं, पर मेरा पुत्र अधिक रोगी होता जा रहा, जबकि काछी पुत्र बिना सेवा पूजा के ही ठीक हो गया। इसी सोच में उसे नींद आ गई। श्वेत वस्त्र धारिणी भगवती ने उसे स्वप्न में दर्शन देकर कहा, हे राजन, मैं तुम्हारी सेवा अर्चना से प्रसन्न हूँ, इसलिए आज भी तुम्हारा पुत्र जीवित है। इसके ठीक ना होने के कारण यह है कि तुमने शीतला के समय पालन करने योग्य नियमों का उल्लंघन किया है। तुम्हें ऐसी हालत में नमक का प्रयोग बंद कर देना चाहिए। नमक से रोगी के फोड़ों में खुजली होती है और घर की सब्जियों में छौंक नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इसकी गंध से रोगी का मन उन वस्तुओं को खाने के लिए ललचता है।
रोगी का किसी के पास आना जाना मना है, क्योंकि यह रोग औरों को भी होने का भय रहता है। इसलिए इन नियमों का पालन कर तो तेरा पुत्र अवश्य ही ठीक हो जाएगा। विधि समझाकर माँ अंतर्ध्यान हो गई। सुबह राजा ने देवी की आज्ञानुसार सभी कार्यों की व्यवस्था कर दी और इससे राजकुमार की सेहत पर अनुकूल प्रभाव पड़ा और वह शीघ्र ही ठीक हो गया। इसी दिन भगवान श्री कृष्ण और माता देवकी का विधिवत पूजन करके मध्य काल में सात्विक पदार्थों का भोग लगाना चाहिए। ऐसा करने से पुण्य ही नहीं मिलता, बल्कि समस्त दुखों का निवारण भी हो जाता है। तो इस बार शीतला माता की जो पूजा होगी, अष्टमी के दिन कलश स्थापित कर माता का पूजन किया जाता है और प्रार्थना की जाती है कि चेचक, गलघोंटू, बड़ी माता, छोटी माता, तीव्र दाह, दुर्गंध युक्त फोड़े, नेत्र रोग, शीतल जनित सभी प्रकार के दोष शीतला माता की आराधना पूजा से दूर हो जाएं। इस दिन शीतला स्तोत्र का पाठ शीतल जनित व्याधि से पीड़ित के लिए हितकारी है। शीतला दिगंबर हैं, गदर पर आरूढ़ हैं, सूप मार्जनी नीम पत्तों से अलंकृत है। इस अवसर पर शीतला माँ का पाठ करके निरोग रहने के लिए प्रार्थना की जाती है। शीतला सप्तमी और शीतला अष्टमी व्रत मनुष्य को चेचक के रोगों से बचाने का प्राचीन काल से चला आ रहा व्रत है और आयुर्वेद की भाषा में चेचक का ही नाम शीतला भी है। इसलिए इस उपासना से शारीरिक शुद्धि, मानसिक पवित्रता, खान पान की सावधानियों का संदेश मिलता है। अब शीतला माता भगवती दुर्गा का ही रूप है और भारतीय उपासना में मनुष्य को आध्यात्मिक रूप से मजबूत बनाती है। और कहा जाता है गर्मी के दिनों में शरीर में अनेक प्रकार के पित्त विकार होने प्रारंभ हो जाते हैं, इसलिए शीतला अष्टमी का व्रत रखने से छोटी माता का प्रकोप नहीं होता। इस पूजन में शीतल जल, बासी भोजन का भोग लगाने का विधान है और शीतला अष्टमी का व्रत रखकर माता की भक्ति करके अपने परिवार की रक्षा के लिए माँ से प्रार्थना करते हैं। तो शीतला सप्तमी, जिसको हम बसौरा पर्व कहते हैं, ये चैत्र कृष्ण पक्ष की अष्टमी, वैशाख, ज्येष्ठ और आषाढ़ महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को भी किया जाता है। तो फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।